S€xual maturity in human beings. Humans में रिप्रोडक्शन सेक्सुअल मोड में होती है। इसमें दो ऑर्गेनिजम्स भाग लेते हैं, एक मेल ऑर्गेनिज्म, एक फीमेल ऑर्गेनिज्म। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मतलब है कि मेल और फीमेल गैमेट्स का मिलन है। उसके लिए मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल्स को उत्पादन करना है। है तो सिर्फ रिप्रोडक्टिव सेल्स की प्रोडक्शन से रिप्रोडक्शन प्रोसेस कंप्लीट नहीं होता है। मेल और फीमेल्स के शरीरों में अनेक परिवर्तन होने की जरूरत है। ये सारे परिवर्तन रिप्रोडक्शन सही रूप में होने के लिए मदद करते हैं। है तो लड़कों में और लड़कियों में ये जर्म सेल्स की उत्पादन कब शुरू होती है? लड़के और लड़कियों के शरीर में ये परिवर्तन किस उम्र में शुरू होते हैं? उनके शरीर में होने वाले परिवर्तन रिप्रोडक्शन को कैसे यूजफुल होते हैं? गर्ल्स और बॉयज जन्म से ही जर्म सेल्स को उत्पादन करने के लिए आवश्यक टिश्यूज से रहते हैं, लेकिन वे एक उम्र आने तक ये टिश्यूज मैच्योर नहीं होते। बचपन में फूड जैसे सारे रिसोर्सेस शरीर के जनरल ग्रोथ के लिए उपयोग होते हैं, इसलिए दो से बारह साल की उम्र वाले बच्चों में विकसित बहुत तेजी से होता है। चाइल्डहुड पूरा होकर एडोलेसेंस में आने के बाद बॉडी ग्रोथ स्लो होकर रिप्रोडक्टिव टिश्यूज मैच्योर होना शुरू होता है। एडोलेसेंस में आने वाली इस दशा को puberty कहते हैं। मेल्स और फीमेल्स वे दोनों रिप्रोडक्शन के लिए तैयार या नहीं हमको कैसे मालूम होता है? उनके शरीर में कैसे परिवर्तन होते हैं? आर्मपिट्स और जेनाइटल एरियाज में नए बाल उगते हैं। हाथ और पैरों पर नए बाल आते हैं। लड़कों में बियर्ड और मुस्टेच आना और आवाज में बदलाव होती है। नींद में और डे ड्रीम्स में पेनिस का एनलार्जमेंट और एरेक्शन होते हैं। लड़कियों में मेंस्ट्रुअल साइकिल शुरू होती है। ब्रेस्ट बड़े और हिप्स चौड़े होते हैं। लड़के और लड़कियों के शरीर में होने वाले ये परिवर्तन उनके सेक्सुअल मैच्योरिटी के संकेत हैं। ये परिवर्तन होने वाली दशा को puberty कहते हैं। लड़के और लड़कियों में यह puberty की दशा किस उम्र में प्रारंभ होती है? इस दशा के लिए एक विशेष उम्र नहीं रहती, लेकिन puberty एडोलेसेंस में आरंभ होती है।
एडोलेसेंस माने चाइल्डहुड और एडल्ट के बीच में होने वाली दशा। एक व्यक्ति में puberty की दशा आरंभ होने की बात हमको कैसे पता चलती है? एक लड़का या लड़की के शरीर में puberty की अवस्था शुरू होने की बात को उनके शरीर में होने वाले परिवर्तन के आधार पर जान सकते हैं। कुछ परिवर्तन लड़के और लड़कियों में कॉमन होते हैं। वे हैं आर्मपिट्स और जेनिटल एरियाज में बाल उगना, उन भागों की त्वचा गाढ़ा रंग में बदलना, हाथ और पैर पर पतली सी बाल उगना, स्किन ऑयली हो जाना, चेहरे पर पिंपल्स आना आदि परिवर्तन। सिर्फ लड़कों में होने वाले परिवर्तन के बारे में अब देखेंगे। चेहरे पर बाल उगना, वॉइस क्रैक होना, पेनिस कभी-कभी बड़ा होना और एरेक्ट होना। अब केवल लड़कियों में होने वाले परिवर्तन के बारे में देखेंगे। लड़कियों में ब्रेस्ट साइज बढ़ जाता है, ब्रेस्ट निपल्स के पास स्किन डार्क हो जाता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल आरंभ होता है। ये सारे परिवर्तन एक ही बार नहीं होते। ये सारे परिवर्तन शुरू होकर पूरा होने के लिए कुछ महीने या साल समय लगता है। फॉर एग्जाम्पल, लड़कों में puberty की दशा के आरंभ में मुस्टेच और बियर्ड थोड़ा सा आते हैं। धीरे-धीरे एक या दो साल में पूरा मुस्टेच और बियर्ड डेवलप हो जाता है। उसी तरह लड़कियों में puberty का बिगिनिंग स्टेज में ब्रेस्ट्स छोटे रहते हैं। धीरे-धीरे कुछ महीने या सालों में ब्रेस्ट्स पूरी स्थायी में डेवलप हो जाते हैं। कुछ बच्चों में ये puberty का चेंजेस वक्त से पहले ही शुरू होकर जल्दी पूरा हो जाते हैं। कुछ बच्चों में ये परिवर्तन देर से शुरू होकर ज्यादा समय लेते हैं। है तो सेक्सुअल मैच्योरिटी पाने के बाद भी कुछ लड़कों में फुल बियर्ड नहीं बढ़ पाता। उसी तरह लड़कियों में सेक्सुअल मैच्योरिटी पाने के बाद भी बिग ब्रेस्ट्स डेवलप नहीं हो पाते। लड़के अपने बियर्ड ग्रोथ के बारे में और लड़कियों ब्रेस्ट ग्रोथ के बारे में परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये सारे उनके व्यक्तिगत हार्मोन लेवल्स पर और उनके जीन्स पर आधारित होते हैं। सभी एडोलेसेंट्स ये मानना बहुत इंपॉर्टेंट है कि सभी लोग एक ही तरह नहीं होते हैं और लोगों के बीच में डिफरेंसेस भी कॉमन हैं। जनरल बॉडी फीचर्स जैसे हाइट, वेट, स्किन कलर में कैसे डिफरेंसेस रहते हैं, उसी तरह सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स जैसे बॉडी हेयर, मुस्टैच और beard, breast size, penis size में एक-एक व्यक्ति के बीच में डिफरेंसेस रहते हैं। ये सारे चेंजेस एक व्यक्ति के सेक्सुअल मैच्योरिटी को सिग्नल्स जैसे काम करते हैं।
ये सारे चेंजेस रिप्रोडक्शन को कैसे हेल्प होते हैं? puberty में सारे चेंजेस रिप्रोडक्शन सिस्टम और चाइल्ड बर्थ के लिए बहुत उपयोगी होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, बॉडी हेयर बढ़ना, लड़कों में मुस्टैच और बियर्ड बढ़ना, लड़कियों की ब्रेस्ट साइज बढ़ना, ये सारे उनके सेक्सुअल मैच्योरिटी के संकेत हैं। आपको मालूम है क्या लड़कों में पेनिस एनलार्ज होना और एरेक्ट होने के उपयोग क्या है? ह्यूमन रिप्रोडक्शन में male germ cells female reproductive system में जमा होना है। पेनिस एनलार्ज और एरेक्ट होने से बहुत आसानी से मेल सेल्स को फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में प्रवेश कर सकती है। लड़कियों में होने वाला मेंस्ट्रुएशन रिप्रोडक्शन में कैसे मदद होती है? फर्टिलाइजेशन होने के बाद एम्ब्रियो यूटेरस में इम्प्लांट होकर बेबी के रूप में डेवलप होती है। इसके लिए पहले से ही यूटेरस तैयार रहना है। यूटेरस के वॉल्स नए टिश्यूज से, ब्लड वेसल्स से लाइन करना है। अगर फर्टिलाइजेशन होते तो जाइगोट यूटेरस में हुए सारे सुविधाओं को उपयोग करके बेबी के रूप में डेवलप होती है। अगर फर्टिलाइजेशन ना होते तो यूटेरस की वाल्स पे बने हुई ब्लड लाइनिंग जड़ जाकर वेजाइना के द्वारा बाहर आ जाती है। इस तरह मेंस्ट्रुएशन रिप्रोडक्शन में मदद करती है। ब्रेस्ट ग्रोथ रिप्रोडक्शन में कैसे मदद करती है? ह्यूमंस में बेबीज को जन्म देने से रिप्रोडक्शन पूरा नहीं होता। बर्थ के बाद बच्चों को दूध देकर पालन पोषण करना पड़ता है। फीमेल ब्रेस्ट्स में मैमरी ग्लैंड्स होते हैं। ये ग्लैंड्स दूध को उत्पादन करते हैं। इसलिए puberty के दशा में लड़कियों में ब्रेस्ट्स बढ़ते हैं। ये हैं सेक्सुअल मैच्योरिटी के important points. Thanks for watching. Please like the video. Please share this video with your friends. Please subscribe to Grade Booster channel. Press the bell icon to get all the latest updates. Check the description to find links of other useful videos. Check the end screens for our new videos.